Gopalganj अपना पचासवां स्थापना दिवस मना रहा था और उसके बाद खबर आई कि Gopalganj के काकड़कुंड का एक लड़का अब Virat कोहली और रोहित शर्मा के साथ खेलने जा रहा है। खबर आई कि कलकत्ता में जिसके पिता टैक्सी चलाते थे और अब वो इस दुनिया में नहीं रहे, उसके पिता चाहते थे कि सीआरपीएफ में मुकेश कुमार की बहाली हो जाए और मुकेश कुमार ने इसके लिए तीन बार प्रयास भी किया था, लेकिन अफसोस की किस्मत में कुछ और लिखा था। ये बोलते बोलते हमको महेंद्र सिंह धोनी के फिल्म का वो सीन याद आ रहा है जब महेंद्र सिंह धोनी होटल के कमरे में जाते हैं, टी शर्ट अपने हाथ में उठाते हैं और टी शर्ट के पीछे लिखा होता है धोनी। उसके बाद जो सीन लग रहा था मानो महेंद्र सिंह धोनी की आंखों से आंसू टपक जाएंगे और अगर आप थिएटर में बैठकर वो फिल्म देख रहे होते तो आपको भी याद आता कि कितना भावुक सीन था वो। हम यही सोच रहे हैं कि जब मुकेश कुमार किसी होटल में ठहरने जाएंगे, 6, 8 और 11 अक्टूबर को जब इंडियन टीम के साथ Gopalganj का लड़का खेलने जाएगा, तब जब होटल के कमरे में बीती हुई शाम के बाद जब उसको टी शर्ट मिलेगा तब उसका रिएक्शन क्या होगा? क्या मुकेश रो रो कर उस दिन को याद करेंगे जब उनके पिता टैक्सी चलाकर कलकत्ता में उनका जीवन पालते थे? तब क्या मुकेश कुमार ये याद करेंगे कि जिस बिहार के Gopalganj में वो पैदा हुए उसी बिहार के तरफ से उन्हें खेलने का मौका नहीं मिला क्योंकि उस वक्त बिहार एलिजिबल ही नहीं था खेलने के लिए। मुकेश कुमार का गांव काकड़कुंड आज लोगों से भरा पड़ा है। वहां पर जिस घर पर कोई जाता नहीं था, लोग जाकर उनके घर वालों को बधाई दे रहे हैं। और ये कहानी सुनाते वक्त हमको पंकज त्रिपाठी की याद आती है। पंकज त्रिपाठी Gopalganj के बेलसड़ का वो लड़का जिसने ये ऐसा झंडा गाड़ा बॉलीवुड में कि सारे लोग उनकी वाहवाही करते हैं। और अब मुकेश कुमार की चर्चा इसीलिए हो रही है क्योंकि मुकेश कुमार भी अब इंडियन टीम के साथ खेलने जा रहे हैं। वो बल्लेबाज नहीं है, वो गेंदबाज हैं और इंडियन ए टीम के साथ उनके उनका एक दौरा हुआ था जिसमें इंडिया न्यूजीलैंड एक टीम के साथ मैच था। उन्होंने इतना अच्छा प्रदर्शन किया कि सिलेक्टर्स को लगा कि मुकेश कुमार को मौका देना चाहिए। मुकेश कुमार 6 अक्टूबर, 8 अक्टूबर और 11 अक्टूबर को इंडियन टीम के साथ मैच खेलेंगे। साउथ अफ्रीका के साथ मैच है और कहा जा रहा है कि जो सेलेक्टर्स हैं, जो बीसीएस बीसीसीआई के ऑफिशियल्स हैं, वो लोग अच्छे गेंदबाज की तलाश में हैं और मुकेश कुमार पर जैसे उनकी नजर पड़ी, उनको लगा कि इस लड़के में कोई काबिलियत है और इस लड़के को हमें आजमाना चाहिए। मुकेश कुमार का स्टैट्स भी बहुत अच्छा है। मुकेश कुमार बढ़िया खिलाड़ी हैं। मुकेश कुमार बिहार के Gopalganj के काकड़कुंड के हैं, लेकिन खेलते कलकत्ता के लिए थे। लेकिन इन सारे बातों को अलावा मुकेश कुमार ने जो हासिल किया है उस पर बात करनी बहुत जरूरी है। आज सुबह सुबह जब हम Facebook स्क्रॉल कर रहे थे तो Gopalganj के डीएम साहब ने मुकेश कुमार के बारे में लिखा था, बिहार का कोई ऐसा लड़का नहीं होगा और खासकर Gopalganj का जिसने मुकेश कुमार की तारीफ ना की हो। मुकेश कुमार खेलने जाएंगे साउथ अफ्रीका के खिलाफ, 6, 8 और 11 अक्टूबर को खेलेंगे, लेकिन जश्न का माहौल बिहार के उस छोटे से जिले में है जहां से निकलकर मुकेश कुमार ने बताया है कि कब सपना कोई भी देख सकता है। 27 साल के मुकेश कुमार ने कभी सोचा नहीं था कि जब हम सीआरपीएफ की नौकरी में नहीं जा पाएंगे, जब मेरी सरकारी नौकरी नहीं लग पाएगी जो मेरे परिवार वाले चाहते थे, तो एक दिन एक ऐसा मौका आएगा जब पूरा भारत इस बात को जानेगा कि बिहार का एक जिला है गोपालगंज और गोपालगंज का एक 27 साल का मुकेश कुमार अब साउथ अफ्रीका के साथ मैच खेलेगा। बहरहाल मुकेश कुमार के लिए बहुत शुभकामनाएं हैं, वो अपने मैच में बहुत अच्छा प्रदर्शन करे ताकि और भी आगे खेलते रहें, इंटरनेशनल टीम में बने रहें। लेकिन गोपालगंज जिले के सारे लोग आज मुकेश कुमार की वाहवाही कर रहे हैं और वो सारे दिनों को याद कर रहे हैं जब गोपालगंज के मिंज स्टेडियम में जाकर मुकेश कुमार खेला करते थे। मुकेश कुमार के कोच अमित सिंह से बात हुई। अमित सिंह ने कहा कि देखिए, एक मैच में मुकेश कुमार जब खेलने आए थे तो उन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया और उसके बाद हमने उनसे संपर्क करके अपनी टीम में लिया। उसके बाद मुकेश कुमार कलकत्ता चले गए और कलकत्ता में उनके पिता ऑटो चलाते थे और मुकेश कुमार खेलने जाते थे। उसके बाद आज तक कभी पीछे मुड़कर नहीं देखने वाला सत्ताईस साल का वो नौजवान जब 6 अक्टूबर को अपना गेंद उठाकर दौड़ेगा तो उसको गोपालगंज स्टेशन याद आएगा, गोपालगंज के लोग याद आएंगे और वो छोटा सा शहर याद आएगा जिस शहर से निकलकर मुकेश ने इतनी लंबी यात्रा तय कर ली है। बहरहाल मुकेश कुमार जैसे कई लड़के हैं, ऐसे कई लड़कियां हैं जो चाहें तो अपने अपने फील्ड में बहुत अच्छा कर सकती हैं। हमें ज़रूरत है ऐसे लड़के और लड़कियों को परखने की, समय आए, ज़रूरत आए तो ऐसे लोगों की मदद करने की, ताकि हमारे ज़िले से, हमारे राज्य से, हमारे देश से अच्छे खिलाड़ी, अच्छे लोग, अच्छे कलाकार निकलते रहें।